मैंने जब कृष्ण भगवान की बचपन की लीला जब हम पढ़ते हैं तो हमें उसमें नटखट शरारतें, हर तरह की शरारत,
कभी मिट्टी खा ली तो माँ को पूरा अंदर तीनों लोग दिखा दिए, कभी कुछ कर दिया।
तो ये जो भगवान के बचपन की कहानियां है उससे हमें क्या सीख देना चाहते हैं ग्रंथ?
देखिए, एक तो ग्रंथ हमेशा सीख ही देते हैं, कॉपी करने नहीं। गीता जी में कृष्ण ने साफ साफ कहा है कि जो भी आपको स्क्रिप्चर सिखाते हैं उसकी नकल नहीं करनी है, उसे सीख लेनी है।
ओह,
क्योंकि हम, जैसा अभी आपने कहा मिट्टी खाई तो तीनों लोग दिखा दिए, अब ये कि बच्चा मिट्टी खा ले पर उसके मुंह बोले से तीनों लोग थोड़ी दिख जाएगा।
हम्म।
सही बात है,
तो मतलब नकल तो आप नहीं कर सकते, वो भगवान है। शंकर जी के लिए मैं हमेशा कहती हूँ कि जो लोग नशा ये सोच के शंकर जी के नाम से करते हैं, अरे भोले बाबा भी तो करते हैं, अरे तो जहर भी पीते हैं, पियो,
हाँ भोले बाबा।
करेक्ट करेक्ट।
हाँ।
जहर भी तो पीते हैं। तो आप भगवान का नाम लेकर नकल जब करते हो तो वो तो एकदम मना है स्क्रिप्चर्स में, क्योंकि हमारी शक्ति उतनी है नहीं, तो उससे सीख लेने को कही गई है। तो कृष्ण जी के जीवन से मैं हमेशा कहती हूँ सीख है कि उन्होंने जो जिया वो हंड्रेड परसेंट जिया। बच्चे रहे तो वो ऐसे बच्चे रहे कि आज आप ये आ, कुमार विश्वास जी को आप जानते होंगे, तो उनका एक टॉपिक है, मैं हमेशा कहती हूँ कि उन्होंने बहुत सुंदर तरीके से समझाया कि श्री कृष्ण कैसे हैं कि बचपन जिया तो ऐसा जिया कि आज हर नटखट बच्चा अपने माँ बाप के लिए कन्हैया ही है, कि नहीं मैं तो घर का कन्हैया है, क्योंकि उनका बचपन ही इतना अच्छा था कि सबको अपने बच्चे के अंदर वही बचपन दिखता है।
जी। हाँ। वाह।
प्यार किया तो ऐसा किया कि हर कोई आज राधा कृष्ण के प्रेम की एग्जाम्पल देते हैं। युद्ध के बारे में बात आए तो महाभारत का युद्ध का ही नाम आता है। पॉलिटिक्स, राजनीति की बात है, कृष्ण सी राजनीति तो कोई नहीं कर सकता कि सौ कौरव पांच पांडव, पांच को जिता दिया, सौ को हरा दिया। और ज्ञान ऐसा कि गीता जी से ऊपर ज्ञान कोई आज माना नहीं जाता। तो जो किया उसमें हंड्रेड परसेंट दिया, फिर दूसरी चीजों से डिस्ट्रैक्ट नहीं हुए वो। बचपन के बाद जब व्रत छोड़ा तो छोड़ दिया, फिर ऐसा नहीं कि बीच में लटके हुए कि यहाँ भी है या वहाँ भी है, नहीं, वो छोड़ दिया तो फिर छूट गया।
कभी व्रज में गए,
भले ही मन के अंदर फीलिंग्स है जो भी, लेकिन अपने आगे वाले काम में उस पर हावी नहीं होने दिया, उस चीज में परफेक्ट रहे। तो इसीलिए कहते हैं ना कि शास्त्र आपके एज बना के रखे कि इतने से इतने में बचपना, इतने से इतने में डिसिप्लिन, इतने से इतने में विद्या, उसके बाद गृहस्थ या वैराग्य, कि कुछ टाइम होते हैं उसका आपका दिमाग उस वक्त उसी चीज के लिए सबसे अच्छा चलता है। पढ़ाई करो तो सिर्फ अपने काम में, पढ़ाई में फोकस करो, वरना बीच के रह जाते हो, ना इधर के ना उधर के। तो इसीलिए बचपना तो बच्चे को अच्छे से जीने दीजिए।
सही कहा,
मैं कहती हूँ मस्ती करना गलत नहीं होता, जब गलत चीज की मस्ती हो वो नहीं करने दो।
वो रोक दो।
बाकी मस्ती तो यही उम्र है, बड़े होने के बाद हम कहाँ कर रहे हैं।